हेलो स्टेंट ये क्लास DRT फास्ट इयर के लिए जिसमें अपना सब्जेक्ट है डार्क रूम अपना टॉपिक चल रहा था ले आउट ओफ डार्क रूम डार्क रूम के बारे में तो अब आगे अपने इसको कन्टीन्यू करते हैं एक बार देख लेते हैं कि डार्क रूम क्या होता है ले इस्का आपको डार्क रूम दिखाई गया है जिसमें एक है एंट्रेंस है यह पास बोक्स लगा हुआ है ड्राइ रैंक होगी यह ड्राइब वासिंग टेंग और ड्राइब बेंच कैसेट हैंज और फिलम हैंगर्स यह अपना क्या है डाइग्राम दिखाया गया है डार्क रूम का मैंने आपको बताया क्या होता है एक फिलम प्रोसेसिंग रूम होता है यह एक्स रूम के बिल्कुल पास में और उसका लगबग स्पेस कितना होता डार्क रूम का टेंटू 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 क्यूबिक फीट और तो डार्कोम की वाल्स है, वह क्या उनीचे ठिक होनी चाहिए, मोटी होनीचे लुआ वह भी खिए ऑक्सरें के पास में हैं तो डार्क रूम तक नहीं पहुंचने चाहिए, इसलिए उसकी दिवारं मोटी होती है ताकि X-rays जब पास के अंदर फिल्मों को expose ना करे इसके अंदर क्या है अपने खिड़की नहीं रखते हैं क्या लगाते हैं ऐसी और अपने क्या करते हैं कि अपने कैसे पता लगाएगा कि darkroom के अंदर वर्क processing में काम चल रहा है तो उसके लिए अपने क्या है gate पे red light use करते हैं red light लगी उसका मतलब क्या है कि हाँ darkroom के अंदर वर्क processing पे है film द्वलप हो रही है अवास हो रही है जो भी process हो रहा है जब अपने process complete हो जाता है तो अपने क्या करते हैं जैसे door open करते हैं light green हो जाती है इससे अपने को पता लग जाता है light से अगर light light red है तो क्या होता है अंदर कोई radiographer work कर रहा है और light green है तो मतलब अंदर कुछ भी नहीं अपने अंदर जा सकते हैं और इसकी जो entrance होते है darkroom की वो क्या होती है बहुत जाता light tight होती है क्योंकि इसके अंदर lights नहीं जानी चाहिए इसके अंदर x-rays नहीं जानी चाहिए क्योंकि इसमें क्या अपनी unexposed film exposed film वो सारी इसके अंदर रहती है तो वो exposed नहीं होनी चाहिए और इसमें जितने भी सारे अपने x room में डार्क रॉम में एलेक्ट्रिक इइंस्ट्रुमेंट होते हैं जो सारे विजली सब्सक्राइज और्थिंग किये होते लार्थिंग कर देई अगर आप अपने पिछले क्लास में किया है ड उर्प की इंट्रेंस के बारे में पढ़ लिया था आज अपने इसको अगे continue करते हैं आज अपने पढ़ेंगे walls of the dark room dark room की walls के बारे में the walls of the dark room must be thick enough to protect agnist radiation dark room के walls कै है इतने ज़्यादा थिक होनी चाहिए enough होना चाहिए कि उसकी radiation से protection dark room की हो सके the inside walls of the dark room light colored this is for physiological purpose because black color is very depressing dark room के अंदर कौन सा color होता है light colored किया होता है क्योंकि ये एक physiological effect है कि black color होगा तो क्या है depressing sound लग जाए अपने उपने depressing feel होता है इसलिए अपने black color नहीं करते हैं कौन सा कोई हलका light color करते हैं instruments को तो light हलका color होता है इसके अंदर के हलकी light यूज होती है तो वो क्या अपने को असानी से दिखाई दे जाता है एक glossy cream और white paint also serve for this purpose इसमें क्या एक glossy cream आती है वो या white paint अपने कर सकते हैं अपने purpose के लिए यानि जो अपने को depression feel होता black color के लिए या अपने क्या dark room में क्योंकि ज्यादा light होने से film expose हो जाती है वो अपने क्या black color उस light को absorb कर लेगा अपने को कुछ भी दिखाई नहीं देगा इसलिए क्या light color उसमें किया जाता है तो उसमें अपने क्या white paint भी serve कर सकते हैं walls can be cleaned regularly because dust is the greatest enemy of dark room regularly clean करने पड़ती है क्योंकि walls पर क्या dust जमने लग जाती है जो कि dark room की सबसे बड़ी enemy है सबसे बड़ा दुस्मन है क्योंकि तो walls पर dust वगएरा जमेगी dust क्या अपने film open करते हैं cassette को close करते हैं film निकालते हैं film को वापस डालते हैं उसमें वासिंग करते हैं developing करते हैं तो उस टाइम क्या है अगर बाइचान थोड़ी शी भी dust अपनी X-ray film पर गिर गई तो वह क्या है वहाँ पर निसान रह जाएगा इसलिए अपने क्या बिलकुल उसको regularly clean करना पड़ता है ना रहे नेक्स्ट अपना floor of the dark room dark room के floor के बारे में बात करते हैं तो dark room का floor आपको देखो कैसे होना चाहिए कि पर अंदर उसके worker जाता है ठीक है तो worker safe light के यूज में जाएगा उसमें lights नहीं होती है तो non-ports होना चाहिए slippery नहीं होना चाहिए by chance उस पर कोई chemical गिर जाए तो chemical वहाँ पर दाग दबे नहीं होने चाहिए absorb हो जाना चाहिए कपड़े से अपने साफ करें तो साफ हो जाना चाहिए और उस पर अपने क्या है कोई rubber के sheet वगरा है वो कुछ भी अपने लगा सकते हैं कि by chance chemical गिर भी गया तो क्या उसको easily हटाके दूसरी sheet लगा देंगे अब अपने इसके आगे continue करते हैं the choice of floor material should be such that it is non pores non slippery or durable यह क्या है अपना बिल्कुल भी non pores होना चाहिए जो अपने कई बार फर्स में क्या है अलकेल की pores होते हैं जिनमें क्या chemicals रह जाएगा बाइजांस गिर गया तो इसलिए non pores is non slippery और durable होना चाहिए it is resistant to strength by chemical और liquid यह क्या chemical और liquid इसे बिल्कुल resistance होना चाहिए उस पर गिरने के बाद chemicals absorb नहीं होने चाहिए आशानी से साफ हो जाए ऐसा पर होना चाहिए some varieties of hard rubber sheet will also serve the purpose because we can replace it easily क्या बहुत शारी varieties के rubber sheets आते हैं उनको क्या अपने वहां लगा सकते हैं किसलिए कि बाइतान सुन पर कोई chemical गिर गया या dust आ गई कुछ भी हो जाए तो उस rubber sheet को अपने हटा के दूसरी लगा सकते हैं या हटा के साप करके उसको वापस लगा सकते हैं यहनि easily replaced हो जाए इसके लिए अपने क्या उसमें दाक्रू में rubber sheets भी लगा सकते हैं अब अपने इसके बाद में बात करते हैं ceiling of the dark room dark room की ceiling के बारे में dark room की छट के बारे में the type of paint on the ceiling is important because it will produce which are likely to fall on the film or case it ceiling के सबसे important part है इस पर अपने क्या है अच्छा तरह का paint करना paint करना पड़ता है important part है क्योंकि अगर बाइचांस मानो ऊपर से ceiling से कोई भी dust वगर अगेगी flex वगर हो गया तो क्या है film पर अपने जैसे कुछ गिरा तो फिलम पर क्या दब्बे रहा जाएंगे फिलम पर कैसेट पर जहां भी गरेगा वहाँ दब्बे रहा जाएंगे इसलिए सत बिलकूल अच्छी तरह होने चाहिए उससे ceilings यानि उपर से पपड़ीशी उतर के नीचे नहीं गिरने चाहिए इसलिए उस पर क्या good quality का रंग बगेरा अपने को करना चाहिए एक good quality emulsion paint is stress factor to avoid risk on filling flex अगर अपने good quality का emulsion paint करते हैं तो वह क्या अपने लिए संतोष जनग होता है यह बहुत बढ़िया होता है क्योंकि वह क्या करता है अपने को filling flex से avoid करता है बचाता है जो अपने क्या दाग दब्बे आने की संभावना है सथ से dust वगरा पपड़ी वगरा गिरने की जो भी संभावना उसको बिल्कुल कम कर देता है तो जिससे क्या फिलम पे दाग दब्बे नहीं आएंगे यह अपने क्या लिया क्या बहुत ज़दा अच्छा रहता है अब नेक्स्ट अपने बात करते हैं सेफ लाइट की सेफ लाइट देखो नाम से पता चल जाए सेफ लाइट यह बचत रहने वाली लाइट जो अपने लिए बहुत बढ़िया होती है तो डाग रूम क्या होता है पूरा एक अंदेरा कमरा होता है तो उसमें अपने क्या है जो नॉर्मल लाइट है वो यूज में नहीं लेते हैं अपने उसमें कौन से लाइट यूज में लेते हैं सेफ लाइट जो फिलम को सेफ रखे कैसेट्स को सेफ रखे और जो भी अपना प्रोसिजर होया वो सेफली हो जाए उसमें कोई भी दिकत ना आए क्योंकि शेफ लाइट होती है बहुत कम वोट की होती है जिससे हलका हलका लाइट होता है हलकी हलकी लाइट होगी और उससे कोई भी दिकत नहीं आएगी और फिलम अन एक्सपोज़ फिलम और एक्सपोज़ फिलम भहिएत होती है अपनी 6 लाइट डार्क रूम इज इन्यूमटेट दाथ बाइच डार्क रूम में क्या होती है Hep राइट होती है से इनन्जिफ लाइट इस व्लीच रहे लेट आफेक्ट ओन एक्स रेख फिलम से फ लाइट का बहूत कम नयकर ब्राबर एकसे फिलम पे इफेक्ट करती है so that फिलम्स केन भी हैंडलेट विदाउट एनी डेमेज इसके क्या बहुत कम लाइट होती है जो कि फिलम को इफेक्ट नहीं करती है और इसमें अपने क्या है फिलम को बिना किशी डेमेज के हैंडल कर सकते हैं यह अपने कैसेट से फिलम निकालते हैं हेंगर में लगाएंगे डॉलप में लगाएंगे वास्प करेंगे फिर उसको यह सारी प्रोसेस हो जाएगी विदाउट डेमेजिंग क्योंकि अपने क्या सेफ लाइट होती है उसमें अपने को हलका हलका दिखाई देगा और फिलम भी इससे एक्सपोजड नहीं होती है यूजवली स्पेशल कलर लाइट और लेम्प्स और यूजड सथ देट ग्रीन, ओरेंज, येलो, रेड लेम्प्स और लेस देन इसमें क्या अपने को नॉर्मल अपने क्या स्पेशल कलर्स के लाइट यूज़ में लगती है जैसे की ग्रीन, ओरेंज, येलो, और रेड जो कि ये 25 वोल्ट से कम के लाइट होनी से है 25 वोल्ट से ज़्यादा के लाइट नहीं होनी से है क्योंकि इससे ज्यादा की light होगी, वो क्या होगी, film को expose कर सकती है, इसलिए अपने बहुत कम वोट की light use में लेते हैं इसलिए नडय आइए आइड़ की डिस्तेंस बिट्वीन नडय शेयफ लाइट और और विल्म के बीच में याने कामरे शेयाफ लाइट लेते हैं कहा फिल्म अपने काम कर रहे हैं जो अपने टैबल होती है या जो हाओ पर अपने फिल्म एपने फिल्म रिखिए उसें कितना स्पयस होना चाहिए एक पॉइंट दो मिटर से ज़्यादा उससे कम स्पेस नहीं होना चाहिए क्योंकि उससे कम स्पेस होगा तो लाइट कैप बहुत ज़्यादा पास में हो जाएगी फिलम को फेक्ट कर सकती है इट में बी रिडूज़ टू जिरो पॉइंट 6 मेटर इफ 15 वल्ट लेंप इज यूज़ अगर अपने क्या है 15 वल्ट का बलब यूज़ में ले रहे हैं लेंप यूज़ में ले रहे हैं तो डिस्टैन्स कितनी रहने चाहिए 0.6 मीटर इससे पास में 15 वल्ट का बलब नहीं होना चाहिए इससे अपने दूर चाहें तो लगा सकते हैं पर दूर लगाने पर क्या अपने को safe light का इतना effect नहीं रहेगा अपने कुछ पर दिखाई नहीं देगा इसलिए 15 watt का बलब हो अपने कहां लगाते हैं 0.6 meter के distance पर ताकि अपने क्या हलकेल के light भी आजाएं वरक भी हो जाएं अपना without damaging और film भी exposed now in this case of indirect lights बलब voltage of 60 volt can be used जब अपने indirect light use में कर रहे हैं ये direct light कौन शी होगी अपने तो 15 watt का बलब यूज में लिया था जिसका light क्या है direct film की तरफ आ रही है indirect light जिसके lights क्या है film की तरफ direct नहीं आ रही है दूसरी साइड में जा रही है और वहां से reflect होके film की तरफ आ रही है तो उस condition में अपने क्या है 60 watt का बलब यूज में ले सकते हैं in this method the safe light direct the light towards the ceiling which reflects is back into the room देखो यहां बताया गया है इस method में जहां पर अपने क्या है direct safe light यूज में नहीं ले रहे है direct safe light यूज में लेते हैं वहां तो क्या है lights direct आती है जहां अपने direct यूज में नहीं ले रहे हैं इस method में जिसमें अपने नहीं क्या बताया है 60 voltage बताया है इसमें lights के ceiling की तरफ जाती है और वहां से reflects होके room में आती है तो इसका बहुँ ज़्यादा effect वह बहुँ ज़्यादा कम हो जाता film expose नहीं होती है इससे देखो अपने को diagram में दिखाए गया यह क्या indirect safe light है indirect safe light में देखो क्या दिखाए गया है safe light का मुँँ का है उपर की तरफ है और यह क्या 60 वोट की है तो उपर की तरफ मुँँ है तो इसके जो lights हो क्या है ceiling की तरफ जाएगी वहां से reflect तोगी और room में फेल लेगी यह तो इदर diagram दिखाए direct safe light यह direct क्या है अपनी जो working bands है उस पर direct आती है इसके distance के 1.2 meter रखी गई है इसमें अपनी क्या 25 वोट का अबलब लगाया है इसके direct light आ रही है जैसे अपनी क्या working table के जैस्ट उपर लगी और direct इसके light working table की तरफ आ रही है तो अपनी क्या 25 वोट का अबलब यूज में लिया है उसमें distance कितने रखी है एक पॉइंट दो मिटर नेक्ट देखो safe light must be fitted with proper filter usually a sheet of gelatin is of the same color is fixed between two sheets of glass safe light अब वो भी क्या है इस प्रकास से fit होने चाहिए कि उसके बीच में proper filter लगावा होता है filter कैसे लगाएंगे एक gelatin की sheet आती है वो क्या same color की जो पर ने light लाए है उसी color की gelatin की sheet लेंगे और जो दो glass होते हैं sheet के glass होते हैं यानि just bulb के उपर अपने gelatin के light लगा देंगे जिससे क्या है जो lights आईगी वो भी filter होके आएगी direct अपने film पे आके expose नहीं करेगी the effectiveness of safe light is tested periodically to do this place a coin on an exposed film and now expose the film under the safe light for one minute repeat this process for two three four five minute and process it अब अपने क्या है safe light की effectiveness check करनी है कि यानि कितना उसका effect हो रहा है अपने film पे यह क्या अपने को periodically check करना पता है time to time check करनी होती है तो यह काम अपने कैसे करते हैं अपने coin लेते हैं और उसको unexposed film पे रखते हैं रखने के बाद उसको क्या करेंगे अपने safe light में expose करेंगे यह अपने safe light उसके नीचे रख देंगे देखते हैं कि फिर च्यार मिनट के लिए फिर पांच मिनट के लिए ऐसे lights के नीचे रखेंगे coins को film पे और उनको exposed करेंगे जो अपने safe light है उसकी lights से ताकि अपने पता लग जाता है कि उपने safe light किता ज्यादा effect एन-exposed film पे कर रही है next है end of the process find the time in which outline of the coin is just visible this is the maximum time that a film can be left under the safe light यह सारा process complete होने के बाद जिस time की amazing में अपने के coin visible होने लग जाता है उसमें अपने को पता लग जाता कि यह क्या maximum time में film को बाहर रखने का अगर इससे ज्यादा time में अपने film safe light में रखते हैं तो film क्या expose हो जाती है इसके लिए अपने क्या maximum time पता लगा कि इससे ज्यादा time में अपने film को बाहर नहीं रखनी है जो safe light क्या होती थी safe light एक ऐससा process जिसमें क्या है अपने सारा वरक आशानी से हो जाता है कोई भी damaging नहीं होती है और जो ऐसी लाइट जो film को expose ना करें film को भी safe रखे उसे अपने काते है safe light यह green yellow red अदिकलर में use होती है बहुत ज्यादा कम voltage में use होती है अगर अपने क्या direct light यूज़ कर रहे है तो direct light करते है 25 वोड़ से कम बलब की और जिसके distance सकते हैं 1.2 मीटर से ज्यादा और अगर अपने indirect light यूज़ करें तो 60 वर्ल तक की light यूज़ में ले सकते हैं इंडारेक्ट लाइट अपनी वो हो जाएगी जिसका फेस का है शीलिंग की तरफ हो जिसका है लाइट पहले शीलिंग से टकराएगी और फिर रिप्रेक्ट हो के नीचे की तरफ आती है वो गया अपना indirect light अब अपने का light का maximum पता केसे लगाते हैं कि अपने के वो कितने टाइम में फिल्म को expose करेगी तो उसके लिए अपने का एक process करते है एक film लेती है उसपे अपने coin रखते हैं और coin को क्या एक minute तक उस film को safe light में रखते हैं फिर अपने दूसरी फिलम लेंगे उसको भी थोड़ी देर तक सेफ लाइट में रखेंगे दो मिनट तक उपर कोईन रखने के बाद फिर यही प्रोसेस को अपने के तीन मिनट चार मिनट पांच मिनट तक करते हैं जब यह प्रोसेस कम्पलेट हो जाता तो इन फिलम्स को क्य डोलप कर लेते हैं, वास कर लेते हैं फिर अपने को जिस फिलम में अपने के कोइन कोईन दिखाई दने लग जाता है तो अपने पो पता लग जाते हैं कि यह पर फिलम केrakt इसको कनम के कारेद बफिलम का अपने के refund हो जाता ऐं चार्थ को उतायम सरीपेको पस्वलिंगे में पहरें पना किया है तो यह आज अपना क्या है डार्क रूम मि Salvador Kutum और सेफ लाइट हो गया है कि दा ऑग्रों का इंट्रोडेक्शन अपने कल की स्थु lata था और अग्या पास बॉक्स हो गया EC हो गई dry side, wet side dark room की maintenance वो अपने क्या आगे क्लास में continue करेंगे ये क्लास अपने यहीं खतम करते हैं Thank you अपने क्लास अपने क्लास अपने करेंगे झाल झाल